हेलो दोस्तों, welcome to my channel. और आज के हम इस वीडियो में सीखेंगे कि सिंपल गरारा हम किस तरह से बनाते हैं। ये जो गरारा हम रेडी कर रहे हैं वो हम चार से पाँच साल की बच्ची के लिए रेडी कर रहे हैं। तो चलिए इसे बनाने के लिए हम शुरुआत करते हैं। यहाँ पे मैंने फैब्रिक के दो पीस लिए हैं। इसका मेजरमेंट कुछ इस तरह से है कि यहाँ पे इसकी लेंथ हमने थर्टीन इंच ली है और इसकी विड्थ हमने ट्वेंटी इंच ली है। तो इस तरह से अब हमें क्या करना है कि इसे फोर पार्ट में यहाँ पे इस तरह से बराबर से हमारा जो फैब्रिक है उसे सेट कर लेना है। तो यहाँ पर हमने इसे फोर पार्ट में बिछा दिया है। इसके बाद हमें सबसे पहले क्या करना होता है कि बेल्ट के लिए मार्क करना होता है। तो वो हम यहाँ पे टू इंच पे मार्क करेंगे। ये जो हम मार्क करेंगे ये हम इलास्टिक डालने के लिए मार्क करेंगे। तो इस तरह से हमें टू इंच पे मार्क करना है और स्ट्रेट लाइन खींच लेनी है। अब हम इसके बाद क्या करेंगे कि हम हिप के लिए मार्क करेंगे, तो वो मैं एट इंच पे मार्क करूँगी और यहाँ पे जो क्रॉच है वो भी हमारा एट इंच रहेगा। आप आपके बेबी के साइज़ के अकॉर्डिंग यहाँ पे हिप का मेजरमेंट डाल सकते हो। इसके बाद इस तरह से अंदर की तरफ हमें टू इंच पे मार्क करना है और यहाँ पे थोड़ी ऊपर से हमें गोलाई दे देनी है। और साथ ही साथ हम क्या करेंगे कि इसका जो बॉटम है उसके लिए हम एट इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ पे इन दोनों पॉइंटों को जॉइन कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने ये पॉइंटों को जॉइन कर लिया है। साथ ही साथ हमने जिस पर मार्किंग की है उसी पर हम कट भी लगा लेंगे। तो इस तरह से हमें ये कट करना है। अब ये हमारे दोनों पार्ट है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये हमारे दो, दो पार्ट है। अब हमें इन पार्ट के सेम साइज़ की लाइनिंग भी कट कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमने सेम साइज़ की लाइनिंग भी कट की है और उस पर हमने सिलाई भी लगा ली है। नॉर्मल सी यहाँ पर हमने ये सिलाई लगाई है। इसके बाद हम क्या करेंगे कि यहाँ पे इसका बॉटम रेडी करेंगे। तो उसके लिए हमने ये दो फैब्रिक के पीस लिए हैं। इसका मेजरमेंट मैं आपको बता देती हूँ। इसकी जो लेंथ है यहाँ पे वो हमने सेवनटीन इंच ली है और विड्थ हमने यहाँ पे फोर्टी टू इंच ली है। तो इस तरह की, इस तरह से इसकी लेंथ और विड्थ है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि इस तरह से एक सुई धागा लेंगे और इसकी हेल्प से हमें क्या करना है कि यहाँ पे छोटे-छोटे टाके लगाना है। जिस तरह से हम नॉर्मली सिलाई करते हैं ना, सेम उसी तरह से यहाँ पे हमें सिलाई करनी है। इस तरह से सिलाई लगाने के बाद जो हमारे गैदर्स बनते हैं ना, वो बहुत ही फिनिशिंग के साथ में बनते हैं। अगर आप चाहो तो मशीन के पर भी इसे रेडी कर सकते हो और इस तरह से सुई धागे की हेल्प से भी इसे रेडी कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने ये पूरी सिलाई लगा ली है इसके जो ऊपर वाला पार्ट है उसमें, और इस तरह से यहाँ पे छोटे-छोटे हमारे गैदर्स बनके तैयार हो जाएंगे। अब इसके बाद हमें क्या करना है कि यहाँ पे ये टॉप वाला पार्ट लेना है और इसके बराबर से हमें ये गैदर्स को करना है। कुछ इस तरह से हम करेंगे, बराबर से इसे सेट कर लेंगे कि यहाँ पे ये सेम इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए, कुछ इस तरह से।
आप भी एक बार इस तरह से गैदर्स बना के ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पे ये हमारे गैदर्स रेडी है। इसके बाद हमें दोनों सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है और कुछ इस तरह से पूरे में हमें ये सिलाई लगा देनी है। तो मैं आपको ये दोनों पार्ट रेडी करके बताती हूँ। तो यहाँ पर हमने, आप देख सकते हो कि कितनी फिनिशिंग के साथ में हमारे ये गैदर्स बन के तैयार है और इसके बॉटम में भी हमने एक सिलाई लगा ली है। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे इनका आसन जॉइन करेंगे। तो आसन जॉइन करने के लिए दोनों सीधी साइड अंदर की तरफ रखेंगे और इस तरह से बराबर से आसन से आसन मिलाते हुए यहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे दोनों साइड में। तो यहाँ पे हमने दोनों साइड में सिलाई तो लगा ली है। अब हम क्या करेंगे कि बीच से इसे कुछ इस तरह से पकड़ते हुए बराबर से ओपन कर लेंगे और साथ ही साथ हमें क्या करना है कि ये जो फिटिंग वाली सिलाई होती है दोनों पार्ट्स को बराबर से पकड़ते हुए कुछ इस तरह से हमें दोनों साइड में सिलाई लगा लेनी है। और इसी के साथ साथ हम क्या करेंगे कि ये इलास्टिक बनाने के लिए यहाँ पे ये बेल्ट को फोल्ड कर लेंगे। तो इस तरह से हमें ये बेल्ट फोल्ड करना है और पूरी गोलाई में सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हो कि ये हमारा सिंपल सा गरारा बनके तैयार है। अब सिर्फ हमें क्या करना है, इसमें इलास्टिक इंसर्ट करना है। तो इतना पोर्शन हमने इलास्टिक डालने के लिए रखा है। ये हमारा इलास्टिक है जिसकी लेंथ हमने यहाँ पे 18 इंच ली है। आप आपके बेबी के कमर के हिसाब से यहाँ पे इलास्टिक की लेंथ ले सकते हो। तो यहाँ पर ये देख लीजिए, ये हमारे गरारे का फाइनल लुक है जो बनने के बाद में कितना सुंदर लग रहा है। आप भी आपके बेबी के लिए इस तरह से एक गरारा ज़रूर रेडी करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हम इसी तरह की वीडियोस हमारे इस चैनल पर डालते हैं जो आपके लिए हेल्पफुल रहेंगी। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए थैंक यू।